नमस्कार दोस्तों, मैं रोहुन शर्मा स्वाद करता हूँ सभी का आपकी अपने चनल जोतिशिन वास्तु में कैसे हैं आप सभी? आज हम आपर बात करने वाले हैं 24th October 2021 के बारे में 24 October 2021 आप सभी के लिए कैसा जाने वाला है? कहां पर आप सभी को सावधनी रखनी हैं? क्या चीजें आप सभी को करनी हैं? और क्या करने से आप सभी को बचना है? इसके बारे में मैं आपको आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा अच्छो कोपाए और एंजल नंबर जिसको करने से आप अपने इस दिन को और पीज़ाता पहत्री नियाँ पर बना सकते हैं 24th October 2012 रईवार का ये दिन रहेगा और रईवार का ये दिन आप सभी के लिए बहुत सारी खुश्यों वाला दिन ये हो सकता है जी हाँ एक तरह से दिन की जब मैं कैल्कुलेशन कर रहा था तो मुझे दिन में कहीं ने कहीं कोई सुकून वाली फिलिंग आ रही थी क्यार दिन बड़ा पीसफुल रहेगा दिन बहुत ही ज़ाद अच्छा रह सकता है आज के दिन आपको कोई भी ऐसी दिक्कत परिशानी यहां पर नहीं होगी और फैमेरी के साथ बड़ों के साथ अपने के साथ अपने आप के साथ एक पीसफुल आप टाइम व्यत्यत कर प करने की कोशिश ही नहीं करनी है इस बात का दियान रखिएगा काम का लोड थोड़ा सा रह सकता है या फिर परिवार के साथ मिलके कोई काम करना पड़े तो ऐसा हो सकता है और वो भी स्वाभाविक भी है कि कही ने कई दिवाली का समय है तो हो सकता है अगर की साफसफाई च और जो शांती और सुकून आप पाना चाहते हैं, उस शांती और सुकून को पाने का आपके पास यहां पर पूरा-पूरा मौका है। 24th October 2021 के हम बात कर रहे हैं, करवा चौत का दिन है, महिलाओं के लिए तो विशेश दिन है, और महिलाओं तो खुश रहेंगी, महिलाओं के साथ साथ उनके पती देव भी यहां पर खुश रहने वाले हैं। जीवन में उतारने की कोशिश करेंगे। तालों को खोलने का, अपनी खुशियों के तालों को बंद करके फेक दीजिए, आपके पास पूरा-पूरा मौका है। जाब में, करियर में ऐसे में बहुत जाए दिकत, बहुत परेशानी नहीं दिखाई दिथी, कोई टेंशन वाला महृ यहाँ पर नहीं दिखता। ऐसे चांटसताप के बनेंगे सेहत आपकी काफी अच्छी रहेगी हैं आपकर सेहत में कोई दिक्कत को इपरेशन नहीं दिखाए देती और एक अच्छे लेवल पे आप सेहत को स्टेबल कर पाएंगे सेहत में आप थोड़ी सी positivity महसुस कर पाएंगे तंदरुस्त महसुस कर पाएंगे अपने आपको थोड़ा सा अच्छा फील कर पाएंगे तो इसलिए ये दिन आपके लिए हर एंगल से कुछ उनकुछ खुशियां लाने की कोशिश करता है आज के दिन क्यूंकि आप करवा चौद का भी दिन है एक positive दिन है पवित्र दिन है और खुशनुमा दिन है आप अपनी love life के लिए भी यहाँ पर कुछ अच्छा करने की कोशिश कर सकते हैं अपनी love life को भी एक नए level पर यहाँ पर शुरू कर सकते हैं और अगर आप किसी नए partner से मिलते हैं या फिर किसी नए partner के साथ कोई बातचित करने कोशिश करते हैं तो बहुत ही शुब दिन है अपने रिष्टों को अच्छा करने का जिनके रिष्टे बिगडे हुए हैं काफी लंबे समय से रिष्टों में परेशानिया आ रहे हैं उता चड़ा वा रहे हैं उनके लिए भी ये एक शुब समय है रिष्टों को अच्छा करने का तो इस दिन का आपको फाइदा उठाना ही चाहिए आपके लिए काफी ज़दा अच्छा रहेगा यहाँ पर देखा जाए तो देश और दुनिया में भी महोर कही ने करी ठीक रहेगा बहुत ज़दा घंबी रिस्तिती नहीं दिखाई दीती बहुत ज़दा नेगिटिव एन्वारिमेंट नहीं दिखाई दीता और काफी अतक चीज़े जो है वो स्टेबल रहेंगे और स्टेबिलिटी के साथ यहाँ पर आगे बढ़ते वए नजर आएगी नेचर बैलेंस रहेगा गवर्मेंट बैलेंस रहेगी पॉलिटिक्स बैलेंस रहेगी और बॉलिवुड में भी कोई बहुत ज़्यादा खुछकबर यहाँ पर नहीं दिखाई दीती तो ठिंक कहीं ने कहीं एविटिंग इस बैलेंस और चीज़े ठीक रहेंगी चलिए अब बात कर लेते हैं आप पर राशियों के लिए किस राशी के लिए अच्छा और किस राशी के लिए खराब रहेगा यहाँ पर देखा जाए तो व्रशब राशी के लिए काफी ज़्यादा अच्छा समय पहुत ही ज़्यादा अच्छा समय आपर दिखाई देता है numbers में अगर हम यहाँ पर हम calculation करें तो number 2, number 3, number 5, number 6 और number 7 वालों के लिए यह समय थोड़ा सा अच्छा दिखाई देता है alphabets में अगर हम यहाँ पर calculation करें तो alphabets में अपनोट कर लीजिएगा कौन-कौन से alphabets हैं यहाँ पर देखा जाए तो b, i, g, t, s, m, p, l, k, y, z आप सभी के लिए यहाँ पर अच्छा समय जाने वाला है कोई दिक्काट कोई परेशन आपको यहाँ पर नहीं होने वाली है चलिए बाग कर लेते हैं अच्छो कुपाय के बारे में और angel number के बारे में कि क्या चीज आपको करनी है और कैसे आपको करना है जिससे कि आपको बहुत ही ज़्यादा फायदा मिले करवाज ओत का दिन है और करवाज ओत पर जो विशेश अच्छो कुपाय आपको करना है वो मैंने अलड़ी बता दिया है वीडियो में जो भी शादी शुदा जोड़े हैं मेरा वीडियो देख रहे हैं उनसे रिक्पेस करूँगा कि वो उपाय जरूर करिएगा आपके जीवन में खुशाली आएगी और पारिवारिक माहौल आपके जीवन में अच्छा रहेगा चलिए अब यहाँ पर बात कर ले थी कि आपको कौन सा उपाय करना है आज के दिन विशेश कर रहिवार के दिन रहिवार के दिन आपको अगर किसी काम में आप मशुरूफ होते हैं तो कुशिश करिएगा कि पूरा काम खतम करें उसे अधूरा बिल्कुल भी ना छोड़े इस बत का ध्यान दीजिएगा आज के दिन आराम से रिलाक्स रखे परिवार के साथ इंजॉय करने कोशिश करिएगा और खुशनुमा माहूर बनाने कियां पर कोशिश करिएगा तो ठीक रहेगा सुबह सुबह नहाते समय पानी में गुलाब जल या गुलाब की पतियां अगर आप डाल के सनान कर लें आज के दिन शाही सनान का आननद उठाइए और बहुत ही जधा चापील करिये आपके लिए दिन बहुत ही जधा शांदाल जाएगा इसके अलवा आज की दिन देखा जाए तो रोज गुलाब जो है उसकी बहुत importance है आज की दिन में और just because नहीं की करवाज होते हैं इसलिए गुलाब का नाम ले रहा हूँ यहां पर फील कर पा रहा हूँ कि कितना खुश्णोमा दिन है यह कितना जादा अच्छा दिन आपर जाने वाला है आप सभी के पस मौका है अपने इस दिन को अच्छा करने के लिए आज के दिन आपको और क्या करना है अपने लवन्स के साथ रहा समय विद्धित करिए अपने परिवार के साथ रहा समय विद्धित करिए वो भी आपके लिए अच्छा जाएगा और इसके अलवा आज के दिन अगर कोई बाहर जाता है, किसी विशेश काली से बाहर जाता है, तो कोशिश करिए का white color का इस्तमाल करे, red color का इस्तमाल करे, light और dark का combination भी आप इस्तमाल कर सकते हैं, वो भी आपके लिए काफी ज़्यादा अच्छा रहने वाला है, आप वो music आगर आज आप सुन लेते हैं, या music meditation कर लेते हैं आज के दिन आप, तो ये तो बहुत ही जाद आच्छी चीज़ हो जाएगी, music meditation आपको कैसे करना है और कप करना है, वो मैं आपको बताते ता हूँ, note कर लीजिएगा, यहाँ पर आज के दिन आपको क्या करना है, दो पर, दो या तीन के बीच में, आप ये काम कर लीजिएगा, अपनी पसंद का music लगा दीजिए, आप चाहे तो गाना बजा दीजिए, चाहे आप audio बजा दीजिए, चाहे आप सिर्फ soft music बजने दीजिए, ऐसा नहीं कि कोई deep music की बताना है, अपनी पसंद का music बजाईगे, अपनी गाने को सुनते रही है, जो गाना आपने अपनी पसंद का चलाया है, that is called the music की power, आज आपको मैसूस होगी, और जो चीज़ आप feel करेंगे, वो शायद आगे कभी देखने को ना मिले, या फिर आगे पता नहीं कभ देखने को मिले, ऐसा कोई ऐसा नहीं कि जब भी आप music चल गैरेंटी दे सकता हूँ, आप करके देखेगा, और comment box में जरूर लिखेगा कि आखिर feel क्यासा हुआ आपको, चलिए, आप यहाँ पर बता देते हैं angel number, कि कौन सा angel number आपको इस्थमाल करना है, जिससे कि यह दिन और भी ज़ादा अच्छा हो जाएगा, आज का angel number जो रहने number है, बहुत ही अच्छा number है, और बहुत ही खुशनवा number है, आज का जो number है, वो है 0606, बहुत ही जदा effective number है, powerful number है, relationship को मजबूत करेगा, couples के लिए तो यह number काफी जदा अच्छा रहने वाला है, आज की दिन आप एक दूसरे को number लिखके send कर दीजिए, या फिर paper पे लिखक को खतम करने में आपकी मदद करेगा, जब आप meditation भी कर रहे होंगे, उस समय भी आप इस number को recall करके, अपनी problems को भूल जाइए, और अपनी चीजों को अच्छा करने के बारे में सोचिए, good things के बारे में सोचिए, तो शायद आपको काफी जदा फायदा मिलेगा, आज की दिन शाम के समय में एक गी का दिया, अपने मंदिर में ज़रूर लगाईएगा, और उस गी के दिये के पास भी आप इस number को recall कर दियेगा, दो से तिन बार की इस number को recall करके, अच्छे चीजों के बारे में recall करिएगा, आपको बहुत जादा फायदा है आपर मिलता हुआ दिखाई कर सकते हैं, मैं पूरी-पूरी कोशिश करूँगा, आप सभी की हर संभव मद्दियां पर कर सकूँ, धन्यवाद